कि आज योगी के मंत्री में जो मंत्री सब हैं, एक दिनेश शर्मा को आप मौका नहीं देते, वो बेचारे जीत के आते हैं, उससे नाराज़गी रही। उसके बाद जो है कहीं ना कहीं केशव प्रसाद मौर्य को बार बार सौ विधायकों का जो है उन पर आरोप लगना कि आ जाओ तो सरकार बना देंगे, CM बना देंगे, तो इससे भी अब पार्टी के अंदर हलचलें होते हैं कि भाई कुछ तो है जिसकी वजह से चर्चा हो रही है।
नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9news। स्वागत है आप सभी का आज के इस प्रोग्राम में और प्रोग्राम की शुरुआत उत्तर प्रदेश से। यूपी में निकाय चुनाव को लेकर चर्चाएं लगातार तेज होती चली जा रही हैं। पहली वजह है कि आखिरकार यूपी निकाय चुनाव में देरी क्यों हो रही है, और अगर देरी हो रही है तो बीजेपी का क्या इसमें बड़ा रोल है? क्या बीजेपी चुनाव आयोग के साथ धांधली कर रही है? लेकिन उत्तर प्रदेश से इस बीच एक ऐसी खबर सामने आती है जो खबर योगी सरकार के लिए परेशानी का सबक तो बनी रही है। इसके साथ ही साथ ये भी देख रहा, देखा ही जा रहा है कि बीजेपी को झटका लगने वाली बात कही जा रही है। जी हाँ, खबर क्या है इस पर बात कर लेते हैं। दरअसल खबर यह है कि यूपी निकाय चुनाव जीतने के लिए लगातार तैयारियां समाजवादी पार्टी और बीजेपी की तरफ से तो हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश में महागठबंधन की एक नई नीति जो देखने को मिल रही है, इस नीति को देखकर ऐसा लग रहा है कि शायद आने वाले वक्त में महागठबंधन की सरकार क्या बनती नजर आएगी और क्या उत्तर प्रदेश में महागठबंधन जीत रहा है। आशिफ सर मेरे साथ मौजूद हैं और लगातार आ, मैं और आशिफ सर चर्चा कर भी रहे हैं और इस मुद्दे पर लगातार हम देख रहे हैं कि बहुत बड़े हद तक अलग माहौल देखता नजर आ रहा है। आशिफ सर, सबसे पहला सवाल मेरा रहेगा, उत्तर प्रदेश में क्या विपक्षी पार्टियों का एक नया गठबंधन हम देख रहे हैं जो मजबूत होता नजर आ रहा है, और अगर ये महागठबंधन मजबूत हो रहा है तो लग रहा है कि सरकार वाकई बन जाएगी?
जी शुक्रिया राहुल सर। देखिए इसमें कोई शक नहीं है कि यूपी में पिछले एक महीने से या दो महीने अगर हम कह लें, जिस तरीके से विपक्ष ने अपने प्लानिंग प्लानिंग में चेंजेस लाए हैं, जिस तरीके से सड़कों पे उतरते नजर आए हैं, कार्यकर्ता उनके जोश भरते नजर आए हैं, जिस तरीके से मायावती, चंद्रशेखर आज़ाद, चचा शिवपाल की वापसी हुई है, इन तमाम बयानों से एक चीज़ तो समझ में आ रहा है कि गठबंधन हो या ना हो, लेकिन विपक्ष एकजुट होने के आसार ज़रूर दे रहा है। अब जैसे जैसे दो हज़ार चौबीस के दिन नज़दीक आएंगे चुनाव के, निकाय चुनाव में जिस तरह से देरी हो रही है, इन सबको देखते हुए कहीं ना कहीं ये समझा जा रहा है कि विपक्ष पूरी तरह से तैयार है और यही वजह है कि निकाय चुनाव में देरी भी हो रही है। यही बात अखिलेश यादव और विपक्ष के तमाम नेता कह रहे हैं। अब इन सबको ये चीज़ देखना होगा कि आखिर इसका एक्शन बीजेपी सरकार पे पड़ क्यों नहीं रहा, योगी सरकार पे पड़ क्यों नहीं रहा, क्योंकि जब बार बार सवाल उठ रहे हैं तो एक बार एटलीस्ट जवाब तो आना ही चाहिए, क्योंकि दिसंबर के महीने में चुनाव कराने थे, इसके बावजूद आपने कराए नहीं। तो अब भले ही आप दस तरह के जो जानकार हैं रीज़न दे रहे हैं, कभी परीक्षा का बात आ रही है, कभी कुछ, कभी ठंडा वगैरह वगैरह, लेकिन सवाल तो ये है कि जो चुनाव का मुकर्रर वक्त है उस पर तो कम से कम कराया जाना चाहिए था। तो नहीं सब का चुनाव कराना वो भी एक सवाल है, डिले होना बड़ा सवाल है, उससे भी बड़ा सवाल है। अखिलेश यादव इन दिनों जिस तरह से उन बयान दे रहे हैं योगी जी की कुर्सी को लेकर कि केशव प्रसाद मौर्य, ब्रिजेश पाठक योगी की कुर्सी को उखाड़ फेंकेंगे, तो आखिर समाजवादी पार्टी किस बेस पे कह रहा है ये भी बात रखना चाहिए और खास करके योगी सरकार को इस पर एक्शन लेना चाहिए, तब समझ में आएगा कि मचे हंगामे का जो एक्चुअल मतलब है वो क्या है।
आशिफ सर, एक सवाल और रहेगा कि उत्तर प्रदेश में हम देख रहे हैं कि महागठबंधन का एक महासर्वे हुआ है, जनता के बीच एक सर्वे करवाया गया है कि अगर नई सरकार बनती है, महागठबंधन की सरकार बनती है तो जनता किसको समर्थन करेगी, बीजेपी को या फिर महागठबंधन को। लेकिन महागठबंधन की तरफ जनता का ज़्यादा रोल नजर आ रहा है, जनता भी अखिलेश यादव को ज़्यादा सपोर्ट कर रही, तो लग रहा है कि महागठबंधन की सरकार अगर बनती है तो वाकई वो तमाम काम होते नजर आएंगे और उत्तर प्रदेश से बीजेपी की शुरुआत हुई और दिल्ली तक का रास्ता बहुत मुश्किल है।
बिल्कुल, और अगर ऐसा होता है कि चाहे वो मायावती हों, बीएसपी, समाजवादी पार्टी, कांग्रेस, जो जब भारत जोड़ो यात्रा यूपी में प्रवेश कर रही थी उस वक्त ही जो है उन्होंने आमंत्रित किया, और आमंत्रित का मतलब या फिर न्योता का मतलब ये नहीं था कि तमाम विपक्षी नेता शामिल हो, मतलब ये था कि हम लोग एकजुट हो सकते हैं। अगर ऐसा होता है तो फिर देखिए लगातार अगर ग्राफ को हम और आप देखें तो बीजेपी में ग्राफ गिरते जा रहे हैं और ये बीजेपी के लिए चिंता का विषय है। भले ही 2022 में वो जीत तो गए हैं बीजेपी, डबल इंजन की सरकार है, लेकिन ग्राफ में गिरावट एक अपने आप में उनके लिए परेशानी। यही वजह है कि भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा भी बार बार बैठक कर रहे हैं, निकाय चुनाव जैसे चीजों को लेकर लखनऊ में बैठक कर रहे हैं। तो ये अपने आप में सवाल है। बिल्कुल सही कहा आपने कि जिस तरीके से इस वक्त सर्वे के दौरान जो लोग अपनी अपनी बात रख रहे हैं और मायावती जिस तरह से एक्टिव होते नजर आ रही हैं, अखिलेश है, समाजवादी पार्टी है और भारत जोड़ो यात्रा के जाने से तो एक नई चक्रव्यूह हम सबको देखने को मिल रही है। और अगर इन लोगों का गठबंधन हो जाता है तो फिर 2019 का दिन याद आ जाएगा कि भाई विपक्ष वर्सेस ऑल, और उस वक्त मुलायम सिंह यादव जिंदा भी थे और मायावती या अखिलेश यादव एक मंच पर दिखे भी थे बहुत दिनों के बाद। ऐसे में सवाल ये है कि अगर विपक्ष एक हो जाता है तो हम सबको बिहार जैसे दिन याद आ जाएंगे, क्योंकि नीतीश का पता नहीं था कि वो बीजेपी का साथ छोड़ देंगे, महागठबंधन की सरकार बन गए, तो फिर कहीं ना कहीं चांसेस रहेंगे कि जो है यूपी में 24 में महागठबंधन बाजी मार जाएगी।
देखिए, महागठबंधन की लगातार हम चर्चा कर रहे हैं क्योंकि महागठबंधन इस वक्त सबसे ज्यादा मजबूत हो रहा है, महागठबंधन को जनता का समर्थन मिला है। लेकिन आशिफ सर, सवाल ये भी है कि क्या वजह है कि बीजेपी लगातार उत्तर प्रदेश में कमजोर होती चली जा रही है? क्या वजह है कि लगातार पार्टी में इस तरह का माहौल बन गया है कि योगी के खिलाफ खड़े हो गए हैं? और यहाँ से जो शुरुआत बीजेपी की दिल्ली तक है, कितनी मुश्किल पीएम मोदी को फिर दिल्ली में कुर्सी के लिए होगी?
देखिए, इसका सबसे बड़ा वजह यह है कि जेपी नड्डा का एक तो कार्यकाल पूरा हो गया और उनकी बातों का ज़्यादा लोग वैल्यू नहीं दे रहे। दूसरी वजह यह है कि आज योगी के मंत्री में जो मंत्री सब हैं, एक दिनेश शर्मा को आप मौका नहीं देते, वो बेचारे जीत के आते हैं, उससे नाराज़गी रही। उसके बाद जो है कहीं ना कहीं केशव प्रसाद मौर्य को बार बार सौ विधायकों का जो है उन पर आरोप लगना कि आ जाओ तो सरकार बना देंगे, CM बना देंगे, तो इससे भी अब पार्टी के अंदर हलचले होते हैं कि भाई कुछ तो है जिसकी वजह से चर्चा हो रही है। फिर समाजवादी पार्टी ने यह दावे ठोक दिया कि ब्रिजेश पाठक और वो दोनों मिलकर योगी की कुर्सी, तो पार्टी के अंदर इन सब चीज़ों को लेकर अंतरकलह चल रही। फिर अभी हमने देखा एमएलसी चुनाव में उम्मीदवार को लेकर बहसबाजी, क्योंकि बीजेपी में अंतरकलह की खबरें एटलीस्ट कभी नहीं आ रही थी, तो चुनाव से पहले ये तमाम चीजें होना बीजेपी के लिए मुसीबत ये बढ़ गई है। दूसरा एक जो सबसे बड़ा रीजन ये रहा है कि वो चाह रहे थे कि मैनपुरी से जीत जाए, क्योंकि जो अखिलेश यादव तो देखिए उतना बनाया नहीं उन्होंने, मुलायम सिंह यादव की जो बनी बनाई थी उस वोट को डिस्ट्रीब्यूट करना था, उसको बांटना था, लेकिन उसको तोड़ने में कामयाब नहीं रहे। तो ये भी उनके लिए चुनौती है और यही वजह है कि आज बीजेपी में अफरा तफरी मचा हुआ है और चुनाव में भी बार बार डिले होता जा रहा है।
चुनाव में भी लगातार डिले होता जा रहा है। क्यों? क्योंकि लगातार जिस तरह की हम स्थिति इस वक्त देख रहे हैं वो ये जाहिर तौर पर बता रहा है कि समाजवादी पार्टी का रोल लगातार उत्तर प्रदेश में बढ़ रहा है, क्योंकि भी हाल ही में कई सीटों पर उपचुनाव हुए, चाहे मैं मैनपुरी की बात कर लूँ, जसवंत नगर की बात कर लूँ या मैं खतौली की बात कर लूँ, तो तमाम सीटें ऐसी जहां पर समाजवादी पार्टी का दबदबा रहा, जहां पर समाजवादी पार्टी की अच्छी खासी जीत हुई। तो जो अभी की तस्वीर नजर आ रही है, जो अभी के हालात नजर आ रहे हैं, क्या वो ये जाहिर तौर पर बताते हैं, क्या वो ये साफ तौर पर इशारा कर रहे हैं कि आने वाले वक्त में अगर समाजवादी पार्टी का रोल बढ़ जाता है तो बीजेपी के लिए मुश्किल हो गया। हालांकि देखिए, जिस तरीके से कई उपचुनाव में समाजवादी पार्टी जीती है, वोटर जो है वो लगातार जुड़ता चला गया। देखिए, मुलायम सिंह यादव के निधन के बाद जिस तरह से कहा जा रहा था कि वोट बढ़ जाएगा या एम वाई फैक्टर जो है वो अलग हो जाएगा समाजवादी पार्टी से, लेकिन वैसा कुछ होता नजर नहीं आया। हाँ, ये जरूर है कि एम वाई फैक्टर मजबूत हुआ है। लगातार अखिलेश यादव भी हर जिलों का दौरा कर रहे हैं, कभी बदायूं, कभी गोंडा, कभी बस्ती, कभी अलीगढ़, कभी हम देख लेते हैं आ, कि आ, राजधानी लखनऊ पहुंच जाते हैं। तो मतलब इस तरीके से हम देख रहे हैं कभी आ, जिस तरीके से प्रदेश में अपनी वो एक्टिवनेस को लगातार बढ़ा रहे हैं, कार्यकर्ताओं के बीच में लगातार जाकर पार्टी को मजबूत कर रहे हैं। देखिए, चाचा शिवपाल अभी हाल ही में शामिल हुए हैं। इसके अलावा अगर बात करें तो आ, पार्टी में लगातार कई बड़े चेहरों को इस वक्त एक्टिव किया गया है। जिस तरीके से मैं असीम रजा का जिक्र करना चाहूँगा, भले ही रामपुर में असीम रजा की हार हुई, लेकिन असीम रजा मुस्लिम जो वोट बैंक है उसको मजबूत करने का काम कर रहे हैं, क्योंकि 2024 का जो चुनाव देख रही है समाजवादी पार्टी, वो उसको ध्यान में रखकर ना सिर्फ उत्तर प्रदेश में कई विपक्षी पार्टियों के साथ मिलकर सीटों के गठबंधन पर काम हो रहा है, बल्कि यह भी देखा जा रहा है कि जो परिस्थितियां हैं वो ये है कि समाजवादी पार्टी अगर वाकई कई पार्टियों के साथ मिलकर काम करती है तो बीजेपी के लिए मुश्किल आसान, बीजेपी के लिए काफी राह मुश्किल होती नजर आएगी। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।